पीटर लिंच आखिर कैसे ढूंढते थे इतने सारे मल्टीबैगर्स और कैसे उन्होंने अपने फंड को one of the best performing funds in the history बनाया, देखेंगे हम लोग आज के वीडियो में और सीखेंगे पीटर लिंच की स्टोरी से और उनकी थियरीज से कि कैसे हम लोग उसका फ़ायदा उठा सकते हैं और कैसे हम लोग अपनी स्टॉक्स की एनालिसिस और स्टडी में उसको यूज़ कर सकते हैं। पीटर लिंच के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बैकग्राउंड देना चाहूँगा। पीटर लिंच अभी तक के one of the best performing fund managers रहे हैं इस टाइम तक। फिडेलिटी मैनेजमेंट और रिसर्च के लिए काम करते थे, जिसमें इनका खुद का फंड था फिडेलिटी मैगेलन फंड करके, जो इन्होंने 13 इयर्स तक चलाया था, जिसमें कि इनका एवरेज रिटर्न अगर आप देखो तो 29% का सी ए जी आर इन्होंने मेंटेन किया था। मतलब अप्रॉक्सीमेटली पूरे 13 साल तक इन्होंने एवरेज 29% का रिटर्न प्रोवाइड किया था अपने इन्वेस्टर्स को। अप्रॉक्सीमेटली अगर आप देखो तो अगर आपने 1 करोड़ स्टार्टिंग में इन्वेस्ट किया होता उनके फंड में तो 28 करोड़ उन्होंने अपने एंड में दिया था, अप्रॉक्सीमेटली 10 से 15 साल के बीच में। The best part about his journey is कि वो हमेशा अपने जितने भी लोगों को है सिखाने के लिए हमेशा तैयार रहते थे और अपने सक्सेस मंत्रा सबके साथ शेयर करते थे। तो उनकी बुक्स से और उनकी स्टोरी से देखते हैं कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ काफ़ी पॉपुलर है जो पीटर लिंच कहा करते थे कि it is neither black nor white, it is grey. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कोई भी चीज़ का जवाब येस या नो नहीं होता, हर चीज़ एक मिडल ऑफ द लाइन में होती है। डिपेंड करता है आप उसको किस तरीके से देखते हो, आपका परसेप्शन क्या और आप किस तरीके से इंटरप्रेट करते हो। फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि हम लोग लाइव सेशंस करते हैं तो काफ़ी सारे लोग पूछते रहते हैं कि एक्स वाई जेड कंपनी, क्या ये एक multibagger है, क्या ये एक अच्छी कंपनी है, क्या ये इन्वेस्ट करने लायक कंपनी है। तो किसी भी चीज़ के पीछे हमेशा एक येस या नो का जवाब नहीं होता। उसके पीछे आपको डिसाइड करना होता है कि आप उसके अंदर क्या स्टोरी प्ले करना चाहते हो, आपकी स्ट्रैटेजी क्या रहने वाली है और आपका रिस्क मैनेजमेंट क्या रहने वाला है। तो इसी तरह से पीटर लिंच डिटेल में अगर मैं देखूं तो कहते थे कि it is a combination of science, art and leg work. मतलब कि एक साइंस भी है इन्वेस्टिंग के अंदर, एक आर्ट का भी पार्ट है और लेग वर्क उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको उसमें करना पड़ता है। Fundamentals of a company and many viewed characteristics are logically bound और उनका एक कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप चलता रहता है। तो किसी भी चीज़ को आप डायरेक्टली येस या नो में नहीं कह सकते, आपको उसको एनालाइज करना पड़ता है और अपने पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखना पड़ता है। एक चीज़ और थी जो काफ़ी फेमस थी पीटर लिंच की, if not now then when. काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं कि अगर हमें कोई कंपनी पसंद आ रही है, अगर वो हमें अच्छे लेवल्स पे मिल रही है, तो हम लोग सोचते हैं कि यार अगर थोड़ा नीचे मिल जाए तो वहाँ पे हम लोग पिक करें, अभी नहीं बाय करते। बट वो पीटर लिंच के हिसाब से बहुत ही गलत चीज़ थी। उनका कहना था कि अगर आपको कोई चीज़ पसंद आ रही है, कोई कंपनी अगर आपको पसंद आ रही है और अगर आपको वो ठीक ठाक वैल्यूएशन पे मिल रही है, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है, तो आप डेफिनेटली उसके अंदर इन्वेस्ट कर दो, उसके अंदर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी का वेट मत करो। उनका कहना था कि लोगों ने करेक्शंस का इंतज़ार करने में ज़्यादा पैसा लूज़ किया है कंपेयर टू जिन लोगों ने करेक्शंस में पैसा नुकसान किया है। इसका मतलब कि अगर आप करेक्शन का वेट करते रहोगे, अगर आप मार्केट के क्रैश होने का वेट करोगे इन्वेस्ट करने के लिए, तो उससे ज़्यादा नुकसान आपको, क्रैश में जितना नुकसान होगा उससे ज़्यादा नुकसान आपको वेट करने में हो सकता है।
इसके आगे देखते हैं लॉन्ग टर्म कमिटमेंट को पीटर पीटर लिंच काफ़ी ज़्यादा प्रमोट करते थे कि अगर आप किसी स्टॉक आपको पसंद आ रहा है तो आप उसमें लॉन्ग टर्म कमिटेड रहो, आप उनको होल्ड करके रखो। बट इसका मतलब पीटर लिंच ये नहीं कहते थे कि आप सिर्फ उनको होल्ड करके रखो। पीटर लिंच का कहना था कि आप स्मार्टली अपना वर्क करो। रोटेशन थियरी है जिसमें पीटर लिंच काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते थे, जो बेसिकली ये कहना है कि एक ही कंपनी के साथ आप चिप चिपक के मत रहो, आप अपनी स्टोरी प्ले करो। अगर जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं कि कोई सेक्टर है, फॉर एग्जांपल टेलीकम्युनिकेशन का हम लोग सेक्टर ले लेते हैं, अगर हम लोगों को लगता है कि आने वाले टाइम में टेलीकम्युनिकेशन के अंदर ग्रोथ हमें दिख रही है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप एक ही कंपनी से चिपक के रहो। अगर कोई सर्टेन कंपनी आपने पिक करी है जिसने आपको काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दे दिए है, जिसने काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ कर ली है, तो आप उसमें से अपना profit बुक करके किसी दूसरी कंपनी में जा सकते हो जिसमें अभी भी ग्रोथ बाकी है और जिसमें आपको लग रहा है कि ग्रोथ आने वाली है। तो इस तरीके से आप अपना अगर कैपिटल और अपना पैसा रोटेट करते रहोगे तो आप ज़्यादा रिटर्न जनरेट कर सकते हो अकॉर्डिंग टू पीटर लिंच। अब देख लेते हैं कुछ कैटेगरीज थी पीटर लिंच की जिसके अंदर वो कंपनी को रखते थे, अलग-अलग तरह की कैटेगरीज थी, तो उससे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है। पहली कैटेगरी जो पीटर लिंच कहते थे जो उनको बिल्कुल भी नहीं पसंद थी वो थी स्लो ग्रोअर्स। स्लो ग्रोअर्स से कहने का उनका मतलब था कि इस तरह की कंपनीज जो बहुत ज़्यादा बड़ी है, मैच्योर हो चुकी है, बहुत ज़्यादा स्टेबल है, तो उनका कहना था कि इस तरह की कंपनीज में जो आपको रिटर्न मिलते हैं, जो आपको ग्रोथ मिलती है, वो अकॉर्डिंग टू द इकोनॉमी मिलती है। अगर आपकी इकोनॉमी अच्छी चल रही है तो आपको उतना रिटर्न मिलेगा, अगर इकोनॉमी ख़राब चल रही है तो उतना आपका लॉस हो सकता है। जनरली इस तरह की कंपनीज काफ़ी ज़्यादा डिविडेंड वगैरह देती है और इनमें आप आठ से दस परसेंट पर ईयर की ग्रोथ देख सकते हो। एग्जाम्पल अगर हम लोग अभी के पर्सपेक्टिव से ले लें तो कोलगेट और डाबर आप काइंड ऑफ एग्जाम्पल लेके चल सकते हो। दूसरी कंपनी हुआ करती थी स्टैलवर्ट्स करके। बेसिकली स्टैलवर्ट्स इस तरह की कंपनियां होती थी जो है तो काफ़ी बड़ी कंपनियां, बट उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होने के चांसेस हैं कंपेयर टू उनके सेक्टर में दूसरी बड़ी कंपनीज, और इनके अंदर आपको थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है बारह से पंद्रह बीस परसेंट तक का। और एग्जाम्पल के तौर पे इस टाइम पे अगर हम लोग देखें तो नेस्ले, एच यू एल, reliance जो कि काफ़ी बड़ी कंपनी है, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ कर चुकी है, बट कंपेयर टू अपने खुद के सेक्टर उनमें हमें थोड़ी सी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें थर्ड कैटेगरी जो पीटर लिंच को काफ़ी ज़्यादा पसंद थी वो थी फास्ट ग्रोअर्स करके, जिसमें वो कहते थे कि वो इस तरह की कंपनीज होती है जो आने वाले टाइम में हमें multibagger देख बनने को बन सकती है। तो इसमें पीटर लिंच का कहना था कि उन, उसके लिए बट एक बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि एक रैशनल इन्वेस्टर हो जो कि इस तरह की कंपनीज को आइडेंटिफाई करे और उनको होल्ड करके रखे जब तक उसमें उसको वो रिटर्न नहीं मिल जाता है। फोर्थ कंपनी, फोर्थ कैटेगरी है जो पीटर लिंच की one of the most favourite categories थी, जिसमें पीटर लिंच ने काफ़ी ज़्यादा profit जनरेट किया है, वो है cyclicals. Cyclicals basically Peter Lynch कहते थे कि जो इस तरह की कंपनीज होती है जो कुछ ऐसा बेचती हैं जो बैड इकोनॉमी में ज़्यादा उनको profit नहीं जनरेट करता, बट अगर इकोनॉमी बहुत अच्छी चल रही है तो बहुत अच्छा जनरेट हो जाता है profit. जैसे फॉर एग्जांपल पीटर लिंच कहते थे कि लग्जरी आइटम्स जो होते हैं, फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो कि ज्वेलरी हो गई, आपके ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, इस तरह के जो सेक्टर होता है जो अच्छी इकोनॉमी में तो डेफिनेटली अच्छा परफॉर्म करेंगे, बट ख़राब इकोनॉमी में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते। तो पीटर लिंच का कहना था बट इस तरह की कंपनीज आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस जनरेट करवा सकती है अगर आपने गलत समय पे उनको पिक किया। तो इस तरह की कंपनीज में ट्रिक ये होती है कि आप उनको सही समय पे पिक करो और उनमें वापस से डाउन ट्रेंड आए उससे पहले आप उनको सेल करके निकल जाओ। तो पीटर लिंच जनरली प्रेफर करते थे कि जब इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही हो तब इस टाइम पे इस तरह की कंपनीज उनको बहुत ही ज़्यादा सस्ते प्राइस पे मिल जाती थी, तो वो वहाँ पे इस तरह की सिक्लिकल स्टॉक्स को पिक कर लेते थे। फिफ्थ कैटेगरी देख लेते हैं पीटर लिंच की तरफ से जो थी वो थी टर्न अराउंड्स की। टर्न अराउंड इस तरह की कंपनीज होती है जो बहुत ही ख़राब कंपनीज होती है, बहुत ही घटिया कंपनीज होती है, काइंड ऑफ आप कह सकते हो जो कचरा स्टॉक्स होते हैं। बट अगर आप देखो तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब समय से वो गुजर रहे होंगे, फाइनेंशियल्स उनके ख़राब होंगे और वो ग्रो नहीं कर रही होंगी बिल्कुल भी। और इस तरह की कंपनीज बहुत ज़्यादा हाई रिस्क हो जाती है, बहुत ज़्यादा हाई रिवॉर्ड कंपनीज हो जाती है। अगर उनमें ग्रोथ आती है तो बहुत ज़्यादा हाई रिवॉर्ड मिल सकता है। तो basically high risk high reward companies आप देख सकते हो, जैसा कि हम लोग भी आप लोगों के साथ share करते रहते हैं। जो यहाँ पे सपोर्टर्स हैं जल्दी से कमेंट सेक्शन में Supporter लिखना, और बाकी सारे लोग जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं लाइक ज़रूर करना। जो सपोर्टर्स हैं उन लोगों ने देखा होगा कई बार मैं आप लोगों के साथ share करता रहता हूँ हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड करके कंपनीज जिनके अंदर रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा होता है, बट अगर आपको रिवॉर्ड मिलेगा, अगर आपको profit होगा तो काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्ड होने के चांसेस हो जाते हैं। तो इस तरह की कंपनी का पीटर लिंच का कहना था कि अगर उनको थोड़ा भी फाइनेंशियल सपोर्ट या थोड़ा सा भी फंडामेंटल्स चेंज होते हैं, थोड़ा सा भी सेक्टर में ग्रोथ आती है, थोड़ा सा भी उनका बिजनेस जनरेट होता है, तो बहुत ही शॉर्ट टर्म में वो टू एक्स या उससे ज़्यादा रिटर्न आपको दे सकते हैं। नेक्स्ट अब हम लोग आ जाते हैं पीटर लिंच, जो कहते थे कि जब पीटर लिंच ने काफ़ी सारे टेन बैगर स्टॉक्स जो कि मतलब उनके बाइंग लेवल से दस गुना ग्रो कर गए थे, काफ़ी ज़्यादा पिक किए थे, तो काफ़ी सारे लोग उनसे पूछते थे कि आप टेन एक्स जब स्टॉक्स पिक करते हो तो उसके अंदर आप क्या चूज़ करते हो या क्या आप देखना पसंद करते हो। तो पीटर लिंच का कहना था कि मैं कुछ इस तरह की कंपनीज प्रेफर करता हूँ जिनका नाम बड़ा ही बोरिंग हो, जो प्रोडक्ट और सर्विस वो प्रोवाइड कर रहे हैं वो भी बहुत ज़्यादा बोरिंग हो, आपको सुन के बहुत ज़्यादा ऐसा ना लगे कि अरे ये कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं या फिर ये कुछ बहुत ज़्यादा अलग ही हटके कर रहे हैं, नाम सुन के आपको ना लगे कि बहुत ज़्यादा कुछ अलग कर रहे हैं। इसका आप एक एग्जांपल अगर लें हम लोग तो एक पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ का आप एग्जांपल ले सकते हो। नाम ज़्यादा कुछ स्पेशल नहीं है, बिजनेस कोई खास स्पेशल नहीं है, फेविकॉल गम एडेसिव्स बनाने का बिजनेस है इनका, बट share प्राइस अगर आप देखो तो 2010 में सौ रुपये से लेकर के 2021 में आपको बाईस सौ अस्सी रुपये मतलब अप्रॉक्सीमेटली इस लेवल तक आता हुआ दिखा है। दूसरा एक कैटेगरी होती थी, दूसरा एक कैरेक्टरिस्टिक होती थी जो पीटर लिंच देखते थे, वो था कि company is a spin off, कि कंपनी एक स्पिन ऑफ टाइप की हो जो such companies immediately get attention and good gains in a short span of time. मतलब अचानक से कोई कंपनी डीमर्ज होकर निकली हो तो अचानक से इन्वेस्टर्स का उस पर ध्यान आता है और बहुत ही शॉर्ट टर्म के अंदर बहुत ज़्यादा रिटर्न्स आपको मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका हम लोग ले सकते हैं कि अगर reliance में से जियो को डीमर्ज कर देते हैं, reliance में से जियो का अगर स्पिन ऑफ निकल के आता है तो जियो में अचानक से इन्वेस्टर्स को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा और बहुत ही शॉर्ट टर्म के अंदर आपको बड़े रिटर्न्स उसमें देखने को मिल सकते हैं। The company is a user of technology. अगर कोई कंपनी अपने बोरिंग से बिजनेस या अपने ओल्ड स्कूल बिजनेस के अंदर टेक्नोलॉजी यूज़ करके कुछ profit जनरेट करने की कोशिश कर रही है या दूसरे अपने कॉम्पिटिटर्स के एडवांटेज लेने का कोशिश कर रही है, जैसे for example Asian Paints, Asian Paints ने टेक्नोलॉजी डेटा एनालिटिक्स को यूज़ करके अपने कॉम्पिटिटर्स को काफ़ी ज़्यादा पीछे छोड़ दिया।
दूसरा, promoter and management stake is a high. Promoter और मैनेजमेंट का जो हिस्सा है वो कंपनी के अंदर ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि जब तक प्रमोटर और मैनेजमेंट के पास स्किन इन द गेम नहीं होगी, जब तक प्रमोटर और मैनेजमेंट पर्सनली बहुत ज़्यादा हेवीली इन्वेस्टेड नहीं होंगे कंपनी के अंदर, तो वो उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे इन्वेस्टर्स के लिए। There is a low institutional stake and low analyst coverage, मतलब कंपनी बहुत ज़्यादा फेमस ना हो, डेली कंपनी के बारे में बातें ना होती हो मार्केट में। जैसे अभी भी आप देखो Pidilite, Asian Paints, Nestle, H U L, इनकी बहुत ज़्यादा बातें नहीं होती अभी भी मार्केट में। ऑब्वियसली लार्ज कैप कंपनीज है, बहुत बड़ी कंपनीज है, तो बातें होती है, बट अगर आप देखो तो डेली बेसिस पे आपको इन्वेस्टर्स इसके बारे में बात करते नहीं दिखेंगे। अगर आप बोलोगे कि एशियन पेंट्स खरीद लो तो इन्वेस्टर बोलेंगे यार ये तो सबको पता है, कुछ नया बताओ। तो ये जो बोरिंग कंपनीज होती है यही लॉन्ग टर्म में आपको पैसा जनरेट करके देती है। Industry has a product base of recurring revenue. वो कहते थे कि कुछ ऐसा प्रोडक्ट बताओ जो कस्टमर बार बार खरीदे। अगर आप एशियन पेंट से पेंट करवाते हो तो आप हर दो साल तीन साल में हर कुछ साल के अंदर वापस आप पेंट करवाओगे। अगर आप पिडिलाइट से फेविकॉल खरीद रहे हो तो एक बार आपकी फेविकॉल की बॉटल खत्म हो जाएगी, आप वापस जाके उससे खरीदोगे। तो कुछ ऐसा प्रोडक्ट हो जो कस्टमर बार बार खरीदे, ना कि ऐसा प्रोडक्ट हो जो कस्टमर सिर्फ एक बार खरीदे और फिर दस, पंद्रह, बीस साल, पचास साल तक वापस ना खरीदे। फॉर एग्जाम्पल सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गया, रेजर ब्लेड हो गया, इस तरह के प्रोडक्ट्स, ठीक है। अब फाइनली वीडियो के ऑलमोस्ट हम लोग एंड पे आ गए हैं, तो दो कोटेशन है जो मैं पीटर लिंच के आप लोगों को बताना चाहूँगा जो बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकते हैं आप लोगों के लिए। पहला है stocks are not lottery tickets. Stocks को आप लक की तरह मत प्ले करो। स्टॉक्स को आप इस तरह प्ले मत करो कि अगर मैंने सौ रुपये का लिया है काश ये पाँच सौ रुपये चला जाए, काश ये हज़ार रुपये चला जाए। आप अपना एनालिसिस करो, आप अपनी स्टोरी प्ले करो, आप अपना व्यू बनाओ। अगर आपका व्यू के साथ कंपनी सेट हो रही है तो आप उसको होल्ड करो, सिर्फ आप लॉटरी प्ले करने के लिए उसको होल्ड मत करो। दूसरा है the stock market really isn't a gamble. मतलब Stock market तब तक जुआ नहीं है जब तक आप अच्छी कंपनीज को पिक कर सकते हो। जब तक आप अच्छी कंपनीज को पिक करते हो और आप उनमें सिर्फ स्टॉक प्राइस के बेसिस पे इन्वेस्ट नहीं करते हो, आप उनमें कंपनी की ग्रोथ देखते हो, आप बिजनेस अगर आपको पसंद आता है तब आप उनके अंदर इन्वेस्ट करते हो। तो आज की वीडियो इतनी थी, बहुत ही अच्छे दो कोटेशंस के साथ मैं वीडियो को एंड करना चाहूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन ठोक देना, सब्सक्राइब कर देना अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो, और हम लोगों के रेगुलर सेशन से जुड़ते रहो। हम लोगों का Supporters Club स्टार्ट हो चुका है, अगस्त मिड के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो Supporters Club तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.